हेलो फ्रेंड्स, welcome है आप सभी का One study में। दोस्तों यहाँ पर मैं आपके लिए एसएससी एग्जाम्स के लिए जीएस की क्लासेस लगातार दे रहा हूँ और ये पूरा जो कंटेंट हमारा है बिल्कुल अपडेटेड है। ये जनवरी 2024 तक एसएससी के द्वारा जितने भी एग्जाम हुए सभी एग्जाम से क्वेश्चन है, तो आपके किसी भी एसएससी एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। अगर आप एसएससी का कोई भी एग्जाम देते हैं तो उसके लिए आप लोग इस वीडियो को पूरा जरूर लगाइए, और क्योंकि इसी तरह के कंटेंट मैं आपके लिए हमेशा देता रहता हूँ तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन है, एस ए आई साई भारत की सर्वोच्च राष्ट्रीय खेल संस्था है। साई का मुख्य पूर्ण रूप क्या है आपको ये बताना है, ठीक है। तो देखिए साई का मतलब क्या होता है, आपको फुल फॉर्म इसकी बताना है यहाँ पर। और ये S S C M T S 2023 बिल्कुल लेटेस्ट क्वेश्चन है आपके लिए, ठीक है। तो देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। तो साई यानी sports authority of India, sports authority of India, option number B इसका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक। स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया, इसके बारे में जानते हैं। देखिए जो साई है, साई भारत की सर्वोच्च राष्ट्रीय खेल की संस्था है, ठीक है। सर्वोच्च राष्ट्रीय खेल संस्था, इसको याद रखना। साई का पूर्ण रूप होता है, फुल फॉर्म होता है स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया। खेलों को प्रोत्साहन देने वाले सर्वोच्च निकाय भारतीय खेल प्राधिकरण की स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में की गई थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको ध्यान रखना, ठीक है। तो इतनी पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि फुल फॉर्म क्या होता है साई का, स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, और इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी। तो ये था S S C M T S का क्वेश्चन। और लीजिए आपके पास है S S C C G L 2023 का क्वेश्चन, ठीक, बिल्कुल लेटेस्ट क्वेश्चन। तो बताइए इसको, खेलों को प्रोत्साहन देने वाले सर्वोच्च निकाय भारतीय खेल प्राधिकरण की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो अभी अभी आपको बताया था एस ए आई साई की स्थापना कब हुई थी, ठीक है। तो कब हो गई थी अभी आपको बताया था, कब, उन्नीस सौ चौरासी में, ठीक है। कब हुआ था इसका स्थापना, उन्नीस सौ चौरासी में। यहाँ पर देख लीजिए, एक मिनट, यहाँ पर देख लीजिए इसकी स्थापना कब हुई थी, उन्नीस सौ चौरासी में। तो आप लोग इसको ध्यान रखेंगे। देखिए S S C M T S में क्वेश्चन आया कि साई का फुल फॉर्म क्या है, स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया, और उसी के दो तीन महीने बाद सी जी एल का पेपर हुआ, उसमें आ गया कि इसकी स्थापना कब हुई थी, ठीक। तो सभी क्वेश्चन इंटरलिंक्ड होते हैं, ठीक है। तो इसको आप लोग पूरा जरूर लगाइए। चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। वन अनुसंधान संस्थान देहरादून कहाँ पर है, देहरादून में है। इसकी स्थापना इंपीरियल वन अनुसंधान संस्थान के रूप में की गई थी। किस वर्ष इसकी स्थापना इंपीरियल वन अनुसंधान संस्थान के रूप में की गई थी, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, इसकी स्थापना कब हुई थी, जिस वर्ष, जिस वर्ष मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी, ठीक है। जिस वर्ष मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी उसी वर्ष उन्नीस सौ छह में, ठीक। इसकी स्थापना कब हुई थी, उन्नीस सौ छह में। आगे चलते हैं। तो वन अनुसंधान संस्थान देहरादून की स्थापना इंपीरियल वन अनुसंधान संस्थान के रूप में उन्नीस सौ छह में की गई थी, इसको आप लोग ध्यान रखेंगे। अगला है राष्ट्रीय डोप परीक्षण प्रयोगशाला कहाँ पर स्थित है, ठीक। तो राष्ट्रीय डोप परीक्षण प्रयोगशाला S S C C G L question है 2023 का, बिल्कुल लेटेस्ट। तो ये आपका नई दिल्ली में, कहाँ पर है, इसका आंसर होगा नई दिल्ली, ठीक। आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए है, इसमें बताइए हरित क्रांति से जुड़े महत्वपूर्ण संस्थानों में से एक भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? ठीक है, तो जो आपका भारतीय हरि भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान है ये आपका कहाँ पर स्थित है? नई दिल्ली में स्थित। सभी क्वेश्चन SSC CGL 2023 के हैं। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर आपको बिल्कुल अपडेटेड क्वेश्चन मिल रहे हैं, ठीक है, बिल्कुल अपडेटेड, बिल्कुल लेटेस्ट। और इसी तरह के मैं आपको इंग्लिश के भी बिल्कुल अपडेटेड क्वेश्चन सॉल्व करा रहा हूँ, ठीक है। आपको एसएससी सीजीएल के प्री के जितने भी सेट हैं उनको अभी नौ सेट करवा चुका हूँ, ठीक है, और उसके आगे भी आपको दे रहा हूँ। और उसके अलावा चैप्टर वाइज में आपको जो SSC M T S, C G L, C H S L, C P O और सिलेक्शन पोस्ट जितने भी एग्जाम होते हैं, जीडी, ठीक, जितने भी ए टू जेड जितने एसएससी के एग्जाम होते हैं, सभी एग्जाम्स के क्वेश्चन आपको इंग्लिश के चैप्टर वाइज में सॉल्व करा रहा हूँ, ठीक है। तो आपके लिए सभी क्लासेस बेहद इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, आप लोग सभी क्लासेस को अच्छे से लगाएं और प्लीज़ जितना हो सके वीडियो को शेयर जरूर करें, ठीक है। इसमें आंसर देखते हैं हम लोग, तो नेपाल यहाँ पर देखेंगे तो हरित क्रांति से जुड़े महत्वपूर्ण संस्थानों में से एक भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? नई दिल्ली में स्थित है, ठीक। नेपाल के निम्नलिखित में से किस शहर में नेपाल के भारतीय नागरिक संघ Indian citizens association of Nepal की शाखा नहीं है? ठीक है, तो आपको इसको आंसर बताना है, ठीक है। यानी कि नेपाल के भारतीय नागरिक संघ की शाखा कहाँ पर नहीं है? नेपाल में, ठीक है। तो ये आपका आंसर होगा क्या? ये होगा ललितपुर, ठीक। इसका आंसर क्या होगा? ललितपुर। तो ये ललितपुर में इसकी शाखा नहीं है। तो आगे बढ़ते हैं, तो नेपाल में एक भारतीय नागरिक संघ का गठन 14 सितंबर 1990 को किया गया था, इसको ध्यान रखना। नेपाल में भारतीय नागरिक संघ का गठन कब किया गया था? 1990 में। भारतीय नागरिक संघ पोखरा, दमक और भैरहवा में शाखाओं के साथ नेपाल में निवासी भारतीय नागरिकों का एकमात्र संघ है। तो इसके ब्रांचेस कहाँ कहाँ पर? पोखरा में, दमक में और भैरहवा में है, ठीक है। तो इसको आप लोग ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, सी बी आई सी का पूर्ण रूप क्या है? ठीक, तो सी बी आई सी जिसके थ्रू आप S S C C के थ्रू जहाँ पर नौकरी पाते हैं उसका फुल फॉर्म क्या है आपको ये बताना है, ठीक है। तो क्या है इसका मतलब? Central board of indirect taxes and customs. तो इसमें कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर डी, ठीक, option number D, S S C C H S L 2023, ठीक है, बिल्कुल लेटेस्ट क्वेश्चन। इससे अब लेटेस्ट आपको और क्या मिलेगा भाई। तो आप लोग प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को शेयर करेंगे, ठीक है। तो central board of indirect taxes and customs, ये इसका आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, सी बी आई सी का फुल फॉर्म होता है central board of indirect tax and customs. आगे बढ़ते हैं, भारत का निम्नलिखित में से कौन सा राज्य वर्ष 2023 के पुरुष हॉकी विश्व कप की मेजबानी करेगा? ठीक है, तो देख लेते हैं यहाँ पर, तो महाराष्ट्र, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक। तो इसका आंसर क्या होगा? ये होगा आपका उड़ीसा, ठीक है। ये कहाँ पर होगा? उड़ीसा में। एम टी एस 2022 क्वेश्चन है। तो 2023 का पुरुष हॉकी विश्व कप की मेजबानी कहाँ पर करेगी, की जाएगी? उड़ीसा में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसके बारे में देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए, 2023 पुरुष हॉकी वर्ल्ड कप का आयोजन 13 जनवरी से 29 जनवरी 2023 तक उड़ीसा में किया गया, ठीक है। इसके लिए यहाँ पर कलिंगा स्टेडियम और बिरसा मुंडा स्टेडियम, ये दोनों स्टेडियम के नाम आपको ध्यान रखना है। कलिंगा स्टेडियम और बिरसा मुंडा स्टेडियम कहाँ पर है? तो उड़ीसा में, ठीक है। यह हॉकी वर्ल्ड कप का पंद्रहवां संस्करण था, इसमें 16 टीमों ने भाग लिया और जर्मनी ने बेल्जियम को हराया, ठीक है। जर्मनी ने बेल्जियम को हरा करके खिताब जीत लिया, ठीक। तो पुरुष हॉकी वर्ल्ड कप 2023 का आयोजन कहाँ पर हुआ? उड़ीसा राज्य में, ठीक। तो इसको आपको ध्यान रखना। आगे है अगला क्वेश्चन, गिद्ध संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र निम्नलिखित में से कहाँ पर स्थित है? तो गिद्ध संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र, ठीक, S S C G D 2021 में आया था, पिंजौर, रामपुर, आगरा और पुष्कर। तो आपको इसका ध्यान रखना है, गिद्ध संरक्षण प्रजनन केंद्र कहाँ पर है? ये आपके पिंजौर में है। कहाँ पर? पिंजौर, ठीक। तो इसको आगे ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, पिंजौर है कहाँ पर? तो हरियाणा में, ठीक है। तो गिद्ध संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र हरियाणा के पिंजौर में है। और पर्यावरण, वन एवं जलवायु मंत्रालय द्वारा गिद्धों के संरक्षण के लिए एक गिद्ध कार्य योजना, ठीक है, गिद्धों के संरक्षण के लिए एक गिद्ध कार्य योजना 2020 से 25 शुरू की गई, ठीक है। इसको याद ध्यान रखना आप लोग। इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? पशु चिकित्सा संबंधी N S A N S AIDS की बिक्री का विनिमय करना तथा पशुधन का इलाज केवल योग्य चिकित्सकों द्वारा किया जाए। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सेना की पूर्वी कमान का मुख्यालय कहाँ पर है? ठीक है, तो पूर्वी कमान का मुख्यालय कहाँ पर? देखिए पूर्व, पूरब किधर होगा? पूरब इस साइड में, ठीक है। और पूरब वाले तो हमारा लखनऊ तो उत्तर में है, ठीक, उत्तर प्रदेश। गुवाहाटी असम, असम इस साइड में हो जाएगा। पुणे महाराष्ट्र में यानी कि दक्षिण में पड़ जाएगा, तो पुणे आंसर नहीं होगा। तो कहाँ पर हो सकता है? तो गुवाहाटी या फिर कोलकाता। अगर आपको आता है तो लगा दीजिए सही, अदरवाइज तुक्का मार सकते हैं इसमें से, ठीक है। तो यहाँ पर फिलहाल इसका आंसर क्या होगा? कोलकाता, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा? कोलकाता। तो पूर्वी कमान का मुख्यालय कोलकाता में, तो इसको आप लोग ध्यान रखेंगे। पश्चिमी कमान जो है इसका मुख्यालय चंडीगढ़, चंडी मंदिर हरियाणा में है। पूर्वी कमान का मुख्यालय कोलकाता पश्चिम बंगाल में है। उत्तरी कमान का मुख्यालय उधमपुर उत्तराखंड में है और दक्षिणी कमान पुणे महाराष्ट्र में, ठीक। तो इसको आप लोग जो है ध्यान रखेंगे, कापी में लिख लेना, ठीक है। तो पूर्वी कमान कोलकाता में हो जाएगा इसका आंसर। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद आई सी ए आर का राष्ट्रीय केला अनुसंधान केंद्र, ठीक है, राष्ट्रीय केला अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? ठीक, तो जो आपका राष्ट्रीय केला अनुसंधान केंद्र तिरुचिरापल्ली, जलगांव, बेलगाम, हाजीपुर कहाँ पर है? तो ये आपका है जो तिरुचिरापल्ली तमिलनाडु में। कहाँ पर? तिरुचिरापल्ली तमिलनाडु। इसको आप लोग ध्यान रखेंगे। ये भी S S C G D में पूछा गया था। यहाँ पर देखेंगे तो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का राष्ट्रीय केला अनुसंधान केंद्र तमिलनाडु के तिरुचिरापल्ली में स्थित है। इसकी स्थापना उन्नीस में की गई थी। उसके अलावा यहाँ पर कुछ प्रमुख अनुसंधान संस्थान दिए गए हैं, जैसे केंद्रीय गन्ना अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? कोयम्बटूर में। राष्ट्रीय अंगूर अनुसंधान केंद्र रतलाम में है। राष्ट्रीय बीज मसाला अनुसंधान केंद्र अजमेर में है। राष्ट्रीय भारतीय चीनी अनुसंधान संस्थान कानपुर, केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कटक में और भारतीय दलहन शोध संस्थान कानपुर, ठीक है। तो इन सभी को भी आप लोग ध्यान रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में फ्रिक्वेंटली पूछे जाते रहते हैं, ठीक। तो इसको आप लोग ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन, भारत के किस राज्य में राष्ट्रीय जल क्रीड़ा संस्थान यानी कि national institute of water sports स्थित है? तो महाराष्ट्र, कर्नाटक, गोवा। SSC MTS 2021 में आया था। तो इसका आंसर क्या होगा? तो जो आपका राष्ट्रीय जल क्रीड़ा संस्थान है वो आपके गोवा में स्थित, कहाँ पर? गोवा में। आगे बढ़ते हैं, इसके बारे में देखते हैं। तो <clears throat> राष्ट्रीय जल क्रीड़ा संस्थान गोवा में है। इसकी स्थापना जो है 1990 में की गई थी, ठीक है। पणजी के समुद्र तट पर स्थापित किया गया है। यह संस्थान भारत में पानी के खेलों का सर्वोच्च निकाय है, ठीक, तो इसको ध्यान रखेंगे। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भारत में पानी के खेलों का सर्वोच्च निकाय कौन सा है, तो यह है राष्ट्रीय जल क्रीड़ा संस्थान गोवा, ठीक, इसको ध्यान रखने। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है सी एस I R स्वायत्त निकाय के रूप में भारत का सबसे बड़ा, भारत में सबसे बड़ा अनुसंधान और विकास संगठन है। सी एस I R का अर्थ क्या है? ठीक है, तो सी एस I R का अर्थ होता है council of scientific and industrial research. Option number A इसका करेक्ट होगा, council of scientific and industrial research, ठीक। S S C C H S L 2021 में पूछा गया था। बढ़ते हैं, इसके बारे में जानते हैं। तो वैज्ञानिक तथा अनु-, औद्योगिक अनुसंधान परिषद सी एस I R यानी कि council of scientific and industrial research, यह भारत का सबसे बड़ा अनुसंधान एवं विकास संगठन है, ठीक है। इसकी स्थापना 1942 में की गई थी, इसको ध्यान रखना है। सी एस I R की स्थापना कब हुई थी? 1942 में। सी एस I R को विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा वित्त पोषित किया था, यानी कि ये जो है विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अंतर्गत आता है। सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम 1960 के तहत एक स्वायत्त निकाय, ठीक। तो इसको ध्यान रखना, 1942 में इसकी स्थापना हुई थी। यह विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के तहत आता है और फुल फॉर्म क्या होता है सी एस I R का? Council of scientific and industrial research. अगला क्वेश्चन है, खेलो इंडिया यूथ गेम का मुख्यालय कहाँ पर? ठीक है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका मुख्यालय कहाँ पर है? इसका मुख्यालय हो जाएगा आपका नई दिल्ली। कहाँ पर है? नई दिल्ली, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो खेलो इंडिया यूथ गेम खेलों के प्रोत्साहन हेतु संशोधित राष्ट्रीय कार्यक्रम खेलो इंडिया का हिस्सा है। इसे केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा 2017 में अनुमोदित किया गया था। इसका मुख्यालय है कहाँ पर? नई दिल्ली में, ठीक है। और 20 दिसंबर 2020 को खेल मंत्रालय ने हरियाणा में आयोजित होने वाले खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 में, तो, तो इसको ध्यान रखना कि जब 2021 में इसमें चार खेलों को शामिल किया गया था, गतका, कलरीपट्टू, थांगटा और मलखम्ब, ठीक है, इसको शामिल किया गया था, ठीक। तो इनको आप लोग ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन है आईसीएआर भारत में कृषि और अनुसंधान के समन्वय के लिए एक स्वायत्त निकाय है। आईसीएआर का फुल फॉर्म क्या है? ठीक है, तो अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया गया था आईसीएआर के बारे में, अब इसका आपको फुल फॉर्म बताना है। ठीक, तो क्या होगा? Indian Indian Council of Agriculture Research, Indian Council of Agriculture Research, Indian Council, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, Indian Council of Agriculture Research, option number B यहाँ पर सही हो जाएगा। आगे चलते हैं, तो यहाँ पर इसके बारे में देखिए, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ICAR, Indian Council of Agriculture Research, कृषि अनुसंधान एवं शिक्षा विभाग, कृषि मंत्रालय, भारत सरकार के तहत स्वायत्तशासी संस्था है। इसकी स्थापना 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस को की गई थी, इसको आप लोग ध्यान रखेंगे। ठीक है, स्थापना कब हुई थी आईसीएआर की? तो 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस को। ठीक, अगला है शुष्क वन अनुसंधान संस्थान, ये कहाँ पर स्थित है? शुष्क वन अनुसंधान संस्थान, ठीक है, तो अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था वन अनुसंधान संस्थान, वो कहाँ पर था? देहरादून में था। यहाँ पर अब है शुष्क वन अनुसंधान संस्थान। ठीक, तो इसका आंसर होगा राजस्थान, यानी कि जोधपुर। ठीक है, जोधपुर के राजस्थान में स्थित है शुष्क वन अनुसंधान संस्थान। ये आपका सीजीएल 2019 का क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पर देखेंगे शुष्क वन अनुसंधान संस्थान राजस्थान के जोधपुर जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन, उन्नीस सौ बयासी में पूर्व प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी द्वारा भारत भवन नामक बहुकला केंद्र का उद्घाटन किया गया था। वह केंद्र किस भारतीय शहर में स्थित है? तो आपको ध्यान रखना है जो आपका भारत भवन नामक बहुकला केंद्र है ये कहाँ पर है? तो ये आपके भोपाल में स्थित। कहाँ पर? भोपाल में। ठीक है, तो इसको ध्यान रखेंगे। यहाँ पर देखते हैं भारत भवन नामक बहुकला केंद्र जो है ये मध्य प्रदेश के भोपाल में स्थित है। इसका उद्घाटन इंदिरा गांधी के द्वारा उन्नीस सौ बयासी में किया गया था। ठीक, तो भारत भवन की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ बयासी में इंदिरा गांधी द्वारा। उस समय अर्जुन सिंह जो है मुख्यमंत्री थे वहाँ पर। बस इतना आपको ध्यान रखना है। जो भारत भवन है इसको चार्ल्स कोरिया के द्वारा डिजाइन किया गया था, तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको भी ध्यान रखेंगे। ठीक है, तो भारत भवन कहाँ पर है? भोपाल मध्य प्रदेश में है। स्थापना इंदिरा गांधी के समय में उन्नीस सौ बयासी में हुई थी और इसको डिजाइन किसने किया था? तो चार्ल्स कोरिया ने। ठीक, इतनी पॉइंट आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, भारतीय तारा भौतिकी संस्थान का मुख्यालय कहाँ पर है? ठीक है, तो जो आपका भारतीय तारा भौतिकी संस्थान है इसका मुख्यालय आपका कहाँ पर है? शिलोंग, नैनीताल, इंदौर, बंगलौर। ठीक है, तो इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा आपका बंगलौर। ठीक है, इसका आंसर क्या होगा? बंगलौर। तो ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर कुछ और दिए गए, जैसे भारतीय खेल, भारतीय खगोल भौतिकी संस्थान बंगलौर में है, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान भोपाल में स्थित है, आर्यभट्ट अनुसंधान वेधशाला नैनीताल में। तो इनको भी आप लोग सभी को ध्यान रखें। ठीक है, अगला है नेहरू स्मारक संग्रहालय एवं पुस्तकालय किस स्थान पर स्थित है? तो नेहरू स्मारक संग्रहालय एवं पुस्तकालय आप सभी को पता होना चाहिए, ये आपके नई दिल्ली में स्थित। कहाँ पर? नई दिल्ली में। ये S S C C P O S I दो हज़ार बीस का क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, तो नेहरू स्मारक संग्रहालय पुस्तकालय नई दिल्ली में है और ये जो है इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ में की गई थी, तो इसको आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है। और ये जो है भारत के संस्कृति मंत्रालय के अंतर्गत आता है। इतने पॉइंट आपको इसमें ध्यान रखना है। तो नेहरू स्मारक संग्रहालय एवं पुस्तकालय नई दिल्ली में इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ में हुई थी और ये संस्कृति मंत्रालय के तहत आता है। अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय फिल्म अभिलेखागार यानी कि N F A I, N F A I इसका मुख्यालय कहाँ पर है, ठीक। तो जो एन एफ ए आई है इसका मुख्यालय आपका है ये पुणे में स्थित है। कहाँ पर? पुणे में, ठीक है। ये सी जी एल 2016 में आया था क्वेश्चन कि भारत के राष्ट्रीय फिल्म अभिलेखागार का मुख्यालय कहाँ है? पुणे, आपको ध्यान रखना है, ठीक। आगे बढ़ते हैं तो <clears throat> Bharat के राष्ट्रीय फिल्म अभिलेखागार एन एफ ए आई, ठीक, एन एफ ए आई की स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ में सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय भारत सरकार के अधीन किया गया था, ठीक है। इसको आप लोग ध्यान रखेंगे। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? पुणे में है। तो इतनी चीज़ें आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय रेल संग्रहालय कहाँ स्थित है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन दिल्ली, पंजाब, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, ये भी सी जी एल 2016 में आया था। तो राष्ट्रीय रेल संग्रहालय ये आपका दिल्ली में स्थित है। कहाँ पर? दिल्ली, इसका आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं तो राष्ट्रीय रेल परिवहन परिवहन संग्रहालय नई दिल्ली के चाणक्यपुरी में स्थित है, ठीक है, इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सेना का तोपखाना विद्यालय स्कूल ऑफ आर्टिलरी कहाँ पर स्थित है, ठीक है। तो जो स्कूल ऑफ आर्टिलरी है ये आपका स्थित है, ये हो जाएगा नासिक, नासिक यानी कि देवलाली में, ठीक है। ये कहाँ पर स्थित है? देवलाली में, ठीक है। सी जी एल 2016 क्वेश्चन है सभी। तो भारतीय सेना का तोपखाना विश्वविद्यालय जिसको कि स्कूल ऑफ आर्टिलरी कहते हैं, ये देवलाली में स्थित है, ठीक है। देवलाली कहाँ पर है? ये आपका नासिक के पास है। भारतीय सेना का तोपखाना विश्वविद्यालय बॉम्बे से 100 मील उत्तर पूर्व में देवलाली, नासिक जिले के देवलाली नामक स्थान पर स्थित है, इसको आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है। और उसके अलावा यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, राष्ट्रीय मिलिट्री कॉलेज कहाँ पर? देहरादून में। राष्ट्रीय मिलिट्री कॉलेज देहरादून में स्थित है। राष्ट्रीय रक्षा अकादमी यानी कि एन डी ए ये कहाँ पर है? खड़गवासला में स्थित है। आर्मी पब्लिक स्कूल ये आपका रुड़की में स्थित है। इन पॉइंट को आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है। आर्मी पब्लिक स्कूल कहाँ है? रुड़की में। मत्स्य महाविद्यालय एवं अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है, ठीक है। तो मत्स्य महाविद्यालय एवं अनुसंधान संस्थान विशाखापट्टनम, पारादीप, कोलकाता, तुतुकुड़ी, ठीक है। तो इसका आंसर आपका होगा ये तुतुकुड़ी में स्थित है। कहाँ पर? तुतुकुड़ी, ठीक। तो आप उसको ध्यान रखेंगे, मत्स्य महाविद्यालय एवं अनुसंधान संस्थान तुतुकुड़ी में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि अंटार्कटिका पर प्रथम भारतीय स्टेशन कौन सा था, ठीक है। तो बहुत ही एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जा चुका है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। ये S S C J E 2019 में आया था। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, सबको पता होना चाहिए, ये होता है उत्तरी गंगोत्री, दक्षिणी गंगोत्री, पश्चिम पूर्वी, तो ये होता है दक्षिणी गंगोत्री। इसको नाम क्या क्या दिया गया था? दक्षिणी गंगोत्री। आगे बढ़ते हैं, इसके बारे में पूरा हम लोग जान लेते हैं कौन कौन से स्टेशन है। तो दक्षिणी गंगोत्री जो है अंटार्कटिका महाद्वीप में भारत का पहला स्टेशन है, जो इंदिरा गांधी ने इसकी स्थापना की थी वहाँ पर, ठीक है। उन्नीस सौ इक्यासी में स्थापित किया गया था, इसको आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है। शायद इसमें जो वैज्ञानिक थे डॉक्टर जेड कासिम, ठीक है, डॉक्टर जेड कासिम के नेतृत्व में इसकी स्थापना की गई थी, इसको आप लोग ध्यान रखेंगे। और उसके अलावा <clears throat> ये जो है स्टेशन जो है अभी बर्फ़ की चादर में ढक गया है, ठीक है। तो उन्नीस सौ अट्ठासी में वहाँ पर पहला रिसर्च स्टेशन मैत्री की स्थापना की गई थी, ठीक है। पहला रिसर्च स्टेशन कौन सा है? मैत्री। और दूसरा रिसर्च स्टेशन दो हज़ार बारह में बना था, इसका नाम था हिमाद्री, ठीक है। तो इसको भी आप लोग ध्यान रखेंगे। पहला जो यहाँ पर पहला स्टेशन है वो था दक्षिणी गंगोत्री, इसको ध्यान रखना है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यासी में डॉक्टर जेड कासिम के नेतृत्व में प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के समय में हुआ था। उसके अलावा उन्नीस सौ अट्ठासी में वहाँ पर पहला रिसर्च स्टेशन मैत्री की स्थापना की गई थी और दूसरा रिसर्च स्टेशन हिमाद्री की स्थापना दो हज़ार बारह में की गई थी। ये सभी पॉइंट आप लोग ध्यान रखेंगे। अगला question, I C I T C limited का मुख्यालय कहाँ पर है, ठीक है। I T C limited, तो इसका मुख्यालय कोलकाता, मुंबई, बंगलौर, नई दिल्ली, तो कहाँ पर है? इसका आंसर होगा कोलकाता में, ठीक है। I T C limited का मुख्यालय कोलकाता में स्थित है। ये I T C limited Bharat में एक तंबाकू की कंपनी है। उन्नीस सौ दस में अंग्रेजी तंबाकू कंपनी इंपीरियल ने इसका गठन किया गया था, ठीक है। तो इसका मुख्यालय कहाँ पर है? कोलकाता में है। अगला है टी बोर्ड ऑफ इंडिया का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो जो आपका टी बोर्ड ऑफ इंडिया है इसका मुख्यालय टी बोर्ड ऑफ इंडिया, ठीक है, तो कोलकाता, गुवाहाटी, मुन्नार, चेन्नई, इसका हो जाएगा Kolkata. Tea board of India जो है इसका मुख्यालय कहाँ पर है? कोलकाता में है। तो आप लोग इसको ध्यान रखेंगे। अगला यहाँ पर देखेंगे तो जो टी बोर्ड भारत सरकार का एक नियामक संस्था है जो चाय के भारतीय व्यापार को नियंत्रित करती है। यह चाय अधिनियम उन्नीस सौ तिरपन के द्वारा स्थापित किया गया था। इसका मुख्यालय कोलकाता, पश्चिम बंगाल में है। और आज का है लास्ट क्वेश्चन, किस शहर में त्वचा विकारों के लिए राष्ट्रीय यूनानी औषधि अनुसंधान संस्थान स्थित है? ठीक है, तो भाई आप लोग प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना, ठीक है, और बाकी वीडियोज़ भी आप लोग देखते रहना। यहाँ पर इसमें आंसर क्या होगा? जो त्वचा विकारों के लिए राष्ट्रीय यूनानी औषधि अनुसंधान संस्थान है, ये आपका स्थित है हैदराबाद में। कहाँ पर? हैदराबाद। तो आपको इसको ध्यान रखना है। तो नवंबर दो हज़ार उन्नीस में केंद्रीय आयुष मंत्री, आयुष राज्य मंत्री श्रीपद नाइक ने हैदराबाद में केंद्रीय यूनानी चिकित्सा अनुसंधान संस्थान की स्थापना की थी। इसको शॉर्ट बोलते हैं क्रियम, ठीक है, शॉर्ट में क्या बोलते हैं? क्रियम कहा जाता है। ये उन्नत त्वचा विकारों के लिए यूनानी चिकित्सा से राष्ट्रीय अनुसंधान संस्थान N R I U M S D का उद्घाटन किया। इस अवसर पर यहाँ पर सब, ठीक है, तो इसको बस इसमें इतना ही आपको ध्यान रखना है, ठीक है, कि <clears throat> ये जो कहाँ पर है, हैदराबाद में स्थित है, ठीक है।
तो इसका आंसर क्या होगा? हैदराबाद। आपको इसको ध्यान रखना है। और बाकी फिर इसी तरह के मैं और वीडियो आपके लिए लाकर लेकर के आता रहूँगा, उसके लिए आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, all the best.